मस्कार दोस्तों स्वागत ये अपने हिोटूब चैनल यूनिक स्टिडी हब में आज हम आगके करते हैं पने राज्टे की जो सी एम और गर्णर है अपना आज का राज्टे है राजश्थान राज्थान की जो राज़डानी है जैपूर है और राज्जास्थान अमारे अक्षेत्रफल की दिरिष्टी से सबसे बड़ा राज्जास्थान इसोक गैलोथ यहां के जो चियम है अभी न्य बने हैं असोक गैलोथ और यहां के गवर्नर कौन है स्रीकल्यान सिंग स्रीकल्यान सिंग यहां कि क्या है गौर्णर है और यह कंग्रेस सरकार से हैं अभी एलाक्षन होए थे रज़स्तान में तो वहां पे कंग्रेस की सरकार बनी है और जो सीम है वह असोगल हो था और स्रीकल्यान सिंग कि यहां के राजय अपल है यहां की सरकार पॉक्स एक्ट चलाया है पॉक्स एक्ट में क्या करका कि अगर कोई 12 साल से चोटी बच्ची के साथ रेप करता है तो उसको सजाए मुद्फासी दी जाएगी फासी की सजा सुनाने का यह जो फैसला लिया है यह राजस्तान की सरकार ने लिया है और यहाँ पर क्या कर खाएग कहली फूरी स्टेशन है कहले प्लकส स्टाय नमबर वन पुलिस टेशन है कई एक की सथadow प्लक स्टेशने भूप स्ट्ट वंति और चैज्च आओ आको靈 चोंज्टान वे कौन हैं इम्रान जी इम्रान कोन्हां या क्या है ब्रांड अम्बेस्टर ब्रांड अम्बेस्टर इम्रान खान है और एक क्रिकेट जो टीम है अपनी महिला क्रिकेट टीम महिला क्रिकेट टीम की जो कैप्टन है मिताली राज मिताली राज महिला क्रिकेट क्रिकेट के लिए महिला क्रिकेट के लिए कैप्टन है और देखो यह राजस्थान से बिलॉग करती है बारत का कि सेकिंड रेलिवेस्टेशन चो पूर्णते महिलाओं दवारा चलेगा राजस्थान में गंदी नगर गंदी नगर जो इपने जैपूर में पढ़ता है गंदी नगर रेलिवेसरेशन वहाँ का जो महिलाओं के दुवारा चलेगा और एक सबसे सिई और यहां कि सुदस्ट से पहले यहां पर पंचायती राज्व लाग़्य स्बस्टान यह किया है कि अलवर म quiénए लब संख्यों को के लिए कि सुदस्तान खौला गया है इस से पहले सुदस्ट से पहला लिए सिफन संस्थान अलोर में खौला गया है कहां पे अलवर में देखो यह करंट फेर हैं जो अपने 2018 2019 को मिला के हैं और बहुत ही इंपोर्टेंट हाग के जो एक्जाम होंगे उनके लिए राजस्तान में उंट महात्सो मना गया है उंट महात्सो कहां पे मना गया है राजस्तान के बिकानेर में राजस्तान के बिकाने संफिक लिए हम ने बता दिया और कालूप पुलीस टैसन है जो number one है और दोस्तों राजतान के लिए यह काफी है आजए करती हम अपना राज्य सिक्षम सीक्षम राज्य ौई यहां का जो सिक्षम राज्य यह relación तानिका है गंग टॉक गंग टॉक और यहां के जो अपने रज्यपाल है राद सीम है सीम कौन है पॉन कुमार चाउनलिंग पॉन कुमार चाउनलिंग पौन कुमार चाउंlek है सिक्किम के चीम और यहांके जो रज्यफल हैं वो कुण है गंगा परशाद गंगा परशाद पौन कुमार चाउंवलिंग के बारें बता दे हम 24 साल से लगातर सीम है और सबसे लंबे समय से जो अपना सीम का जो पत है वो इनके इन पर है तो आगे जो अपने पॉन कुमार चामलिंग है यह सबसे में लंबे समय से सीम है चोवी साल लिंगा करियबार है अब तक चोवी साल से लगातार चलते आ यह सबसे चोटा राज्य है जनसंख्या की दिरिष्टी से सबसे चोटा राज्य है है जनसंख्या की दिरिष्टी से सबसे चोटा राज्य कौन सा है सिकिम और यहां पे जो बारत को 2019 टर्गेट रिपना रखा है बारत को 2019 तक स्वस्थ बिल्कुल सोच मुक्त बनाएगा और जो स्खुले में सोच मुक्त पहला जो सहर है जो राज्य है वो किया है सिकिम सिकिम पहला सोच मुक्त राज्य है और पेड़ों के साथ मानु मानुएता का रिस्ता बनाने बनाने वाला भी पहला राजे कुन सा है सिक्किम है और इसके लिए क्या क्या और गैनिक खेती शुरू की गई यहां पर और गैनिक खेती शुरू करने वाला पहला राजे कुन सा है सिक्किम और गैनिक खेती और गैनिक खेती शुरू करने के लिए ही इसको फ्यूचर सखेक से इससी गौड़ पुरुषकर किसको मिला है सिक्म को सिक्म के चामलिंग है उनकी जो इससरकार चार्टी है उसका नाम कि एक शेंट फिम की सुरकार ने एक यूजना चला रेखने बेश्जदीस से उन फैमीली-वन यहां के जो ब्रांड ऐमपेस्टर हैにupp議 के लिए यह बहुत है और आप्ट कर लिया है तो इसके बारे में जुरूर आप पड़ें दूबारा देख लें वीडियो तो अगर सब्सक्राइन आया हो तो आगे हमारा है तमिल नाडू तमिल नाडू के जो राजदानी है चेनी नाडू की राजदानी है और यहां के जो सीम है सीम कौन है यहां के इड़ा पड़ी प्लानी स्वामी इड़ा पड़ी प्लानी स्वामी के प्लानी स्वामी और यहां के जो गवर्नर है वो है बनवारी लाल प्रोहित बनवारी लाल प्रोहित तमील नादू देखो तमील नादू नादू इड़ा पड़ी दब नादू ड़ा हीडा पड़ी तो आप सीम को याद रख सकते हो और पिलानी स्वामी स्वामी से आप बनवारी बनवारी किसको क्रिशन बगवान को बुला गिया है तो स्वामी कौन है कौन है स्री क्रिशिन भगवान बनवारी लाल तो यहां से आपको तमिल नाड़ू के बारे में हम करेंटा फेर करवा देते हैं कावेरी नदी विवाद किस-किस के बीच में चल रहा है तमिल नडू और करनाटक के बीच में करनाट्टक पर तमिल नाडो के बीच में कौण सा विवाद कावेरी नदिवीवाद करनाट्टक और तमिल नाडो के बीच में भर्त नाटम निर्ते हैं भर्त नाटम अब等 और बारत का मांचके बोला गया को और उतरबारत का कानपूर कॉम्ट टूर को दख्षिन भार्त का मांचेस्टर का गया है जो तुमिलनड़ो में है और उत्र भार्त का जो मांचेस्टर है कौन है कंपूर तुमिलनड़ों में और के फेमस है यहाँ पे चेनपी सुपर किंग साट धूम में एड़ और चेने इस सोपर किंग ने जीता आइपियल और इसके जो कैपटन है वो MS धोनी है और बात का मैंचेस्टर जैसे दक्षन बात का तो हो गया कॉम्टूर उत्र बात का हो गया कानपूर और भारत का मांचेस्टर अहमता बाद एहम्ता बाद एहम्ता बाद किसका भारत का मांचेस्टर बोला गया इसको इसको से पहले मिड़े मिल शुरू किया था चे नहीं ने मलों तमील नाडू सरकार ने और मिनक्स यहां कि जो कुछ फैमस मंदिर हैं वो बता देता हूं आपको मिनक्सी मंदिर सोर मंदिर नटराज म मंदिर देखो दोस्तों चेनेई तमील नाडू में यह आपको कुरंट अफिर मैंने बताए हैं इन से बाहर कुछ नहीं आना और आप वीडियो को सेर और लाइक जरूर करें आगे जो सेर अपना राज्य है वो तेलंगना है यह अंदर अंदर प्रदेश से अलगू आया और इसकी राजदानी क्या है है हिद्राबाद हिद्राबाद राजदानी तेलंगना की है पहले दोनों की राजदानी होते लिए हिद्राबाद अंदर प्रदेश और तेलंगना की अब तेलंगना की हिद्राबाद होगी और अंदर प्रदेश की अमरावती होगी है देखो यहा या कि अपने गवर्नर हैं वो कोण है यह कि गवर्नर है बनवारीलाल परोहित नई भनवारीलाल परोहित अपने जो तृमिलएदू के हैं और जो तेला गणारा है उसके हैं लकषमी नर्सिमा लक्समी नर्शिमा लक्समी नर्शिमा जो है अपने किसके हैं तेलंगना के गवर्णर हैं और तेलंगना के बारे में और बता देते हैं हम आपको इसकी पर्थम बासा है तेलगू है और सेकेंड बासा जो बनाई गई है वो उर्दू को बनाया इसने सेकेंड बासा किसको बना शीविड़ांने का कारखाना कहाँ पे हैं हैज्वाद में और शीय पमेय पयग traffic और अभी है जो महिलाओं के लिए देश का पहला इंकीव regard रग्र इंक यूफ बेटर इंक्यूबेटर बनाये गिया है कि इसने बनाकी सेल्खना की से ने बनाया है कि देखो क्यां यह पर एक हैंस हस्पिटल है कौन सा प्रीट एह MN Cancer Hospital है जिसका नाम गिनिजबुक में दर्ज हुआ है MN Cancer Hospital जहाँ पर एक मद्धय रिल्वे दक्ष्न मद्धय रिल्वे है दक्ष्न मद्धय रिल्वे का जो हेड़ कौरटर है सजिंदराबाद में है और दक्ष्न मद्धय रिल्वे जो हैं 100% LED प्रकास से चलने वाड़ा मतलब सोर उर्जा से चलने वाड़ा पर्थम रेल्वे स्टेशन बन गया है कौन सा दक्षिन मद्दे रेल्वे जो हैं 100% किसे चलेगा सोलर पावर से तो दोस्तों ये अपने तेलंगाना के लिए इतने काफी है और आगे चलते हैं त्रिपूरा की राजदानी अगरतला त्रिपूरा की राजदानी कौन सी है अगरतला और यहां के जो सीम है उनका नाम है विपलब कुमार देब विपलब कुमार देब यहां के सीम है और यहां के जो गवर्णर है कप्तान सिंग सोलंकी कप्तान सिंग सोलंकी जो की पहले अपने हर्याना के गवर्णर होते दे आप किसके हैं त्रिपूरा के गवर्णर है कप्तान सिंग सोलंकी और इसके बारे हम क क्विन पाइनेपल को रश्टिय फल गोसित किया है किसने त्रीपुरा सरकार ने और त्रीपुरा सरकार ने ही 10% पुलिस पदों में महिलाओं को आरक्षन दे दिया है किसने त्रीपुरा सरकार ने बुद्ध द्रम विश्वविदालिय कहां पे है त्रीपुरा में त्रीपुरा से आगे हम चलते हैं उत्तर प्रदेश देखो सबसे सबसे बड़ा स्टेट है सबसे बड़ा राज्य है अपना उत्तर प्रदेश जन संक्या कि दरिश्टी सबसे बड़ा कौन है उत्तर प्रदेश यहां की राजदानी लखनौ है और यहां के जो सीम है उनको सब जानते हैं कौन है योगी अधित्य नाथ योगी यहां किसी हम कौन है योगी अधित्य नाथ और उत्रप्रदेश के बार हम तो जितना पता है जय उतना कम है क्योंकि यहां पर जो लखनौ है लखनौ से अपने यह किसका संसद अशल सद एरिया है यहां से अपने जो ग्रैम मंत्री है राजनात सिंग्ग यहां से लेक्षन है इलेक्षन लड़ते हैं इलेक्षन से तरहे मोधी के लिए मोधी जी के लिए यहां उत्रप्रदेश में एक आगरा एयरपोर्ट है उसका नया नाम क्या कर दिया गया है दिन दियाल एयरपोर्ट दिन दियाल एयरपोर्ट कर दिया गया है और जो पराना नाम था आगरा ए नाथ नगरी नाथ नगरी कर दिया गया है और यहां पे जो दुनिया की सबसे लंबी सबसे बड़ी कंपनी स्तापित करने जा रहा है कौन सैमसंग सैमसंग दुनिया की सबसे बड़ी मोबाइल मैं मैंनिफेक्षिरिंग कंपनी वानसी में स्तापित करने जा रहा है और यहां तितली पार्क कानपूर में जो उत्तरप्रदीस का पहला तितली पार्क कानपूर में १ुरौ को तरभारत का मांचेस्टर कि's को कहा गया है कानपूर को यहाँ की स्रकार ने योकी ंकी जी ने क्या किया है कि बीना इजाज़द्गी बंद कर दिया गया है कि फैजाबाद कानक फैजाबाद इसका नया नाम अयोदा धाम कर दिया गया है अयोदा सबरी नदी के किनारे है और जो फैजाबाद है ये राम जनम भूमी है जो राम मंदिर है वो यहीं पर है राम जनम भूमी फैजाबाद उसका नया नाम क्या कर दिया गया अयोदा धाम दिमागी बुखार का उपचार और इसको इसके लिए अपने योजना चलाई गई है उत्रप्रतेशी सरकार ने कौन सी योजना है दस तक योजना दस्तक योजना दिमागी बुखार से संबद है यहाँ पे इलाबाद है इलाबाद का नाम प्रियाग राज कर दिया गया है प्रियाग राज और यहाँ पे ही क्या है संगम के टटपे सित है और अर्द कुम मिला चल रहा है यहाँ पे 22 से टेश जनुरी अर्द कुम मिला और वारण सी में 22 से जनुरी को एणर आई डे मनाए गया है प्रवासी बाहतीय दिवस और यहाँ पे जो आती थी हैं उनका नाम बहुत ही फैमास है मारिसस का पीएम है मार प्रवीन जगननाथ यहां के मार्शस के पी-म है और जो कि अपने प्रवासी बातिय दिवस्ट के रूप पर अधिति के रूप में आये हैं अब ज अपना फैचाबाद उसका नाम भूत फैमस फैचाबाद का नाम रामजनमबुमी है याद रखें लखनों में ही हजचरतनाथ गन्चोरहा और दिया गया है अटल चौक कर दिया गया है और अटल चौक आप याद रखना यह जो नाम बदले हैं बहुत ही इंपर्टेंट है और पुछे जाएंगे कोई भी अपना एक्जाम हो आग़े गंगा हरितम योजना चलाए गई है गंगा हरितम योजना कौने सरकार ने गंगा हरितम गंगा हारीतम जो योजना चलाएगी कोड़सी सरकार ने चलाई है उत्तर प्रदेश की सरकार ने दोस्तों उत्तर प्रदेश बहुत ही फह है है बहुत ही बड़ा है और यहां के बारे में जितना पताया चाये उतना कम है यूपी की सरकार ने ही मुगल सराय रेल्वेस्टेशन का नाम बदल के पंडित दीन द्याल अपद है रेल्वेस्टेशन कर दिया है मुगल सराय रेल्वेस्टेशन का नाम पंडित दीन द्याल उपद है रेल्वेस्टेशन कर दिया है और वन डिस्टिक वन प्रोडक्ट यहां की यूपी की सरकार ने ही यह योजना चलाई है वन डिस्टिक वन प्रोडक्ट और गंगा हरीतम जो अब यान चलाई गया उसके कोडिंग एक व्यक्ति एक विक्स लगाएगा गंगा हारीतम जो योजना चलाई है उसमें एक व्यक्ति वन मैन वन ट्री ये योजना चलाई है यहां के उत्रप्रदेश के जो ब्रांड अमबस्टर है अक्षे कुमार को बनाए गया है अक्षे कुमार को क्या बनाए गया है यहां का ब्रांड अमबस्टर तो दोस्तो जो अ कर देया गया है उनके लिए स cyn Word कर दू अबर कर और कि या। तो हम यह पर करते हैं आगे का नेक्स romance सार्ट में करेंगे हम तो दोस्तों आपको पसंद आई हैं लाइक करें और इसका शेयर जरूर करें सब्सक्राइब के साथ क्योंकि इस एक वीडियो में ही सभी रज्जे के सीम गर्णर और करंट अफेर कवर हो रहे हैं आपको कहीं और जाने की जुरूरत ही नहीं है सब कुछ यहां कवर हो रहा है धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब रहे हैं